Microsoft Word अथवा M S Word अथवा वर्ड एक वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम है जो Microsoft ऑफिस स्वीट के साथ आता है। Microsoft ऑफिस डेस्कटॉप एप्लीकेशन और Microsoft के सर्वर का ऑफिस स्वीट है। सबसे अधिक प्रयुक्त होने वाली एप्लीकेशन है MS Word, MS Excel, MS PowerPoint और MS Access. MS Word एक वर्ड प्रोसेसिंग प्रोग्राम है जो किसी भी टेक्स्ट के पठनीयता को बढ़ाता है। यह आपकी डाटा और डॉक्यूमेंट शेयर करने, कम्युनिकेशन टूल का प्रयोग करने, इंटरनेट का प्रयोग करने और डॉक्यूमेंट को प्रिंट करने में भी सहायता करता है। M S Word के प्रयोग द्वारा आप विभिन्न प्रकार के डॉक्यूमेंट जैसे पत्र, मेमो और रिपोर्ट बना सकते हैं। आप डॉक्यूमेंट को परिवर्तित, इसके प्रारूप को परिवर्तित और इसे प्रिंट भी कर सकते हैं। आप डॉक्यूमेंट में कई प्रकार के फॉन्ट प्रकार, फॉन्ट के रंग तथा तस्वीरें, ग्राफ और तालिकाएं डाल सकते हैं। M S Word को शुरू करने से पहले आइए वर्ड को शुरू करें और इसकी विंडो को जानें। M S Word शुरू करने के लिए स्टार्ट बटन पर क्लिक करें। माउस को ऑल प्रोग्राम्स पर ले जाएं। Microsoft ऑफिस पर क्लिक करें। Microsoft Office Word 2007 पर क्लिक करें। एक नए डॉक्यूमेंट की विंडो दिखाई देती है। इस डॉक्यूमेंट विंडो को देखें, यह कई हिस्सों में बटी हुई है। ये हैं title bar, quick access tool bar, ribbon, ruler, workspace अथवा टेक्स्ट एरिया, स्क्रॉल बार और स्टेटस बार। टाइटल बार पर वर्तमान में सक्रिय डॉक्यूमेंट का नाम और प्रोग्राम का नाम लिखा होता है। आप टाइटल बार पर डबल क्लिक करके डॉक्यूमेंट विंडो का साइज बदल सकते हैं। टाइटल बार पर डबल क्लिक करके डॉक्यूमेंट साइज को अपनी सामान्य अवस्था में आता हुआ दिखाएं। टाइटल बार पर ऑफिस बटन और मिनिमाइज, रीस्टोर, डाउन, मैक्सिमाइज और क्लोज बटन हैं। आइए उनके बारे में जानें।
ऑफिस बटन से हाल के डॉक्यूमेंट की लिस्ट मिलती है। इससे जल्दी से एक्सेस करने के लिए आप डॉक्यूमेंट के नाम पर क्लिक कर सकते हैं। ऑफिस बटन कई विकल्प देता है जो स्क्रीन पर दिखाई देते हैं। आप इन विकल्पों द्वारा डॉक्यूमेंट को उत्पन्न, खोलने, स्टोर अथवा प्रिंट कर सकते हैं। मिनिमाइज बटन डॉक्यूमेंट विंडो को टास्क बार आइकन के रूप में मिनिमाइज अथवा छोटा कर देता है। आइकन पर क्लिक करके आप विंडो को इसकी पूर्व अवस्था में ला सकते हैं। रीस्टोर बटन फुल स्क्रीन से पहले डॉक्यूमेंट विंडो को इसके वास्तविक आकार में ले आता है। मैक्सिमाइज बटन डॉक्यूमेंट विंडो को फुल स्क्रीन में बदलने में सहायता करता है। क्लोज बटन डॉक्यूमेंट विंडो को बंद करके वर्ड एप्लीकेशन से बाहर निकलने में सहायता करता है। जैसा कि नाम से स्पष्ट है, क्विक एक्सेस टूल बार अक्सर काम में आने वाले टूल्स जैसे सेव, रीडू, अंडू को शीघ्रता से प्रयोग करने में सहायता प्रदान करता है। आप ड्रॉप डाउन लिस्ट में से आइटम चुनकर क्विक एक्सेस टूल बार को अनुकूलित कर सकते हैं। क्विक एक्सेस टूल बार अपने आप रिबन के ऊपर होता है। इसकी स्थिति को अनुकूलित करके इसे रिबन के नीचे लाने के लिए आप ड्रॉप डाउन लिस्ट में से show below the ribbon option चुन सकते हैं। अब रिबन को देखें। रिबन के ऊपर मेन्यू आइटम टैब के रूप में व्यवस्थित हैं। टैब को क्लिक करने से विभिन्न समूहों से संबंधित मेन्यू विकल्प दिखाई पड़ते हैं। प्रत्येक समूह में आप संबंधित मेन्यू बटन देख सकते हैं। रिबन के नीचे रूलर होता है। रूलर नापने और चीजों को डॉक्यूमेंट में जल्दी से व्यवस्थित करने में सहायता करता है। यदि रूलर दिखाई नहीं दे तब व्यू टैब को क्लिक करें और रूलर चेकबॉक्स को चुनें। रूलर रिबन के नीचे दिखाई देता है। इस चौड़े सफेद रिक्त स्थान को देखें। यह वर्क प्लेस अथवा टेक्स्ट एरिया है जहां आप डॉक्यूमेंट बना सकते हैं। क्षैतिज और ऊर्ध्वाधर स्क्रॉल बार को देखो। यह डॉक्यूमेंट के ऊपर और नीचे जाने में सहायता करता है। डॉक्यूमेंट विंडो के सबसे नीचे स्टेटस बार स्थित होता है। यह वर्तमान पृष्ठ और वर्तमान में सक्रिय डॉक्यूमेंट में शब्दों की संख्या डिस्प्ले करता है। स्टेटस बार पर दिखाई जाने वाली सूचना को आप अनुकूलित कर सकते हैं। अनुकूलित करने के लिए स्टेटस बार पर दायां क्लिक करें और कस्टमाइज स्टेटस बार मेन्यू से वह विकल्प चुनें जो आप चाहते हैं।